Hello friends, welcome to A24 knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Himachal Pradesh Staff Selection Commission की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में, इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस के बारे में और इसके सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में। तो फ्रेंड्स, HPSSC में जो नोटिफिकेशन यहाँ पर इनवाइट की गई है ये फ्रेंड्स आपके वेरियस 554 पोस्ट के लिए है, जिसके लिए आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। और इस वैकेंसी या इस नोटिफिकेशन से रिलेटेड जानकारी आपको मिल जाएगी वीडियो डिस्क्रिप्शन में jobrasta डॉट कॉम पर। वहां पर जाकर आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं और अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, आप इस वैकेंसी के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। बात करते हैं फ्रेंड्स इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन की। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर फ्रेंड्स ये इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जिसमें आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं 6 दिसंबर 2021 से, लास्ट डेट है 5 जनवरी 2022 और आप इसमें फ्रेंड्स ऑनलाइन अप्लाई करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स कुछ इंस्ट्रक्शंस आपको दिए गए हैं। यहाँ पर आपसे कहा गया है जो आपका एज क्राइटेरिया है वो 18 से 45 साल रहना चाहिए और ये 1 जनवरी 2021 को काउंट होगा। अगर आप रिजर्व कैंडिडेट हैं तो आपको अपर एज में छूट मिल जाएगी। साथ में आपका जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है या फिर जो भी एलिजिबिलिटी कंडीशंस रिक्वायर्ड रहेंगी वो 5 जनवरी 2022 मीन्स लास्ट डेट आपकी कंप्लीट हो जानी चाहिए। अब यहाँ पर फ्रेंड जो ये नोटिफिकेशन है ये ऑल इंडिया नहीं है। अब यहाँ पर अगर आप अदर स्टेट कैंडिडेट हैं, मतलब हिमाचल प्रदेश के अगर आप निवासी नहीं हैं, तो यहाँ पर एक कंडीशन है कि आप तभी एलिजिबल होंगे अपॉइंटमेंट के लिए अगर आपने मैट्रिकुलेशन एंड 10+2 ऐसे स्कूल या इंस्टीट्यूशन से किया है जो कि हिमाचल प्रदेश से है। अगर आप अदर स्टेट कैंडिडेट हैं और आपने हिमाचल प्रदेश के किसी भी स्कूल से 10वीं एंड 12वीं की है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपका बोनाफाइड नहीं है, अगर आप बोनाफाइड हैं तो आपने कहीं से भी स्कूलिंग की हो, आप इसमें एप्लीकेबल हो जाते हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको देखिए जो वैकेंसीज हैं, डिपार्टमेंट है और उनके नाम, पोस्ट कोड और कितने कितनी वैकेंसीज हैं वो आपको यहाँ पर देखिए देखने को मिलती हैं। आपके अकॉर्डिंग जो भी आप यहाँ पर पोस्ट देखना चाहें उसकी जो वैकेंसीज हैं वो आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आने के बाद जो ये टेबल है उसके बाद आपको मिलता है क्वालिफिकेशन। अब जैसे यहाँ पर मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नीशियन ग्रेड 2 की वैकेंसी है तो 10+2 साइंस में, साथ में बीएससी मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजी में या बीएससी मेडिकल टेक्नोलॉजी लेबोरेटरी में, बीएससी मेडिकल टेक्नोलॉजी में आपके पास होना चाहिए और एचपी पैरा मेडिकल काउंसिल में आपका रजिस्ट्रेशन जरूरी है। इन्वेस्टिगेटर के लिए यहाँ पर मास्टर डिग्री आपसे मांगी गई है रिलेवेंट आपके डिसिप्लिन में। स्टेनो टाइपिस्ट की जो वैकेंसी है 10+2 मांगा है, साथ में फ्रेंड्स क्योंकि स्टेनो की वैकेंसी है तो शॉर्ट हैंड और टाइपिंग आपसे इंग्लिश एंड हिंदी में यहाँ पर रिक्वायर्ड की गई है।
इसके बाद लेबोरेटरी टेक्नीशियन में ten plus two with science subject आपके पास होना चाहिए, साथ में डिप्लोमा आपके पास एमएलटी में होना ज़रूरी है या फिर बीएससी डिग्री है आपके पास एमएलटी में तो भी आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। फील्ड इन्वेस्टिगेटर की फ्रेंड्स जो वैकेंसी है, बैचलर डिग्री आपसे साइंस में, आर्ट्स में मांगी है, अगर आपने इकोनॉमिक्स, स्टैटिक्स और मैथमेटिक्स एज ए सब्जेक्ट के तौर पर पढ़ा है उस कंडीशन में। इसके बाद है यहाँ पर जूनियर स्किल स्टेनोग्राफर, तो टेन प्लस टू आपसे मांगा है, साथ में शॉर्ट हैंड और टाइपिंग स्पीड आपसे यहाँ पर रिक्वायर्ड रहेगी। जूनियर ऑफिस असिस्टेंट के लिए बीकॉम आपसे यहाँ पर मांगा गया है। स्टाफ नर्स के लिए टेन प्लस टू आपसे मांगा है, साथ में क्वालिफाइड होना चाहिए A grade nurse means diploma in GNM या फिर बीएससी नर्सिंग। रेडियोग्राफर में friends ten plus two in science और बीएससी आपसे मांगा है। इसके बाद नेक्स्ट पोस्ट है आपके लेबोरेटरी असिस्टेंट की, तो टेन प्लस टू विद साइंस आपसे मांगा गया है। ऑपरेशन थिएटर असिस्टेंट के लिए भी टेन प्लस टू मांगा है या और साथ में पास होना चाहिए ओटीए ट्रेनिंग कोर्स या फिर बीएससी डिग्री आपके पास होना जरूरी है। सैनिटरी इंस्पेक्टर में ग्रेजुएशन जो कि डिप्लोमा इन सैनिटेशन के साथ आपके पास होना चाहिए। जूनियर टेक्नीशियन के लिए टेन प्लस टू आपसे यहाँ पर मांगा गया है। इसके अलावा फ्रेंड्स डिप्लोमा या सर्टिफिकेट आपसे मांगा है टेक्सटाइल टेक्नोलॉजी में। जूनियर ऑफिस असिस्टेंट के लिए टेन प्लस टू मांगा है। दसवीं के साथ अगर आपके पास आईटीआई है तो भी आप इसमें आवेदन कर सकते हैं और आपसे कंप्यूटर टाइपिंग स्पीड यहाँ पर मांगी गई है। इसके बाद है असिस्टेंट माइनिंग इंस्पेक्टर की, तो टेन प्लस टू आपसे यहाँ पर मांगा गया है। जूनियर ड्राफ्टमैन के लिए डिप्लोमा या डिग्री मांगी है आपसे और ये फ्रेंड्स रिलेवेंट डिसिप्लिन में आपके पास होनी चाहिए। फार्मासिस्ट एलोपैथी के लिए टेन प्लस टू साइंस में डिग्री या डिप्लोमा फार्मेसी में और फार्मेसी काउंसिल आपके स्टेट या सेंट्रल गवर्नमेंट में रजिस्ट्रेशन होना आपका ज़रूरी रहेगा। मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नीशियन में टेन प्लस टू और बीएससी आपके मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजी में या फिर बीएससी आपके एमएलटी में आपके पास होना ज़रूरी रहता है। इसके बाद है ऑपरेशन थिएटर असिस्टेंट की, तो टेन प्लस टू आपसे मांगा है, साथ में ओटीए ट्रेनिंग कोर्स आपसे मांगा है। लेबोरेटरी असिस्टेंट में टेन प्लस टू आपसे मांगा है with science as a subject आपके पास होनी चाहिए। रेडियोग्राफर में टेन प्लस टू इन साइंस और बीएससी मेडिकल टेक्नोलॉजी में आपसे यहाँ पर रिक्वायर्ड किया गया है। इसके बाद नेक्स्ट पोस्ट है statistical assistant, BCom, BSc, BA, अगर आपने इकोनॉमिक्स या मैथमेटिक्स या स्टैटिक्स के साथ की है आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। जूनियर टेक्नीशियन में मैट्रिक पास होना, सर्टिफिकेट कोर्स टू ईयर की ड्यूरेशन का, इलेक्ट्रीशियन या वायरमैन में और एक साल का प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड रहेगा। बीकॉम या सीए आपके पास है या एमबीए फाइनेंस है, आप अकाउंटेंट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बीकॉम यहाँ पर भी आपसे मांगा है अकाउंटेंट के लिए। लाइब्रेरियन के लिए बीए सेकंड क्लास आपसे मांगा है या फिर बैचलर इन लाइब्रेरी साइंस या डिप्लोमा इन लाइब्रेरी साइंस आपके पास होना चाहिए। जूनियर अकाउंटेंट की वैकेंसी है तो बैचलर डिग्री इन कॉमर्स आपको रिक्वायर्ड रहेगा। माइनिंग इंस्पेक्टर के लिए BSc degree in science required रहेगी। फार्मेसी एलोपैथी के लिए टेन प्लस टू साइंस आपसे या डिग्री या डिप्लोमा फार्मेसी में मांगा गया है। बॉयलर अटेंडेंट या बॉयलर ऑपरेटर के लिए मिनिमम मैट्रिकुलेशन पास आउट होना, second class boiler attendant certificate required रहेगा।
मेडिकल सोशल वर्कर के लिए पोस्ट ग्रेजुएशन आपके पास सोशल साइंस या सोशोलॉजी में होनी चाहिए। तो मैंने आपको शॉर्ट में यहाँ पर जानकारी प्रोवाइड कर दी है, आप यहाँ पर इसकी जो डिटेल एलिजिबिलिटी कंडीशंस है वो नोटिफिकेशन में जाकर रीड आउट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको दिया गया है मोड ऑफ सिलेक्शन, और यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपका पार्ट फर्स्ट जो है वो रिटन टेस्ट है 85 मार्क्स का, और ये दो घंटे की ड्यूरेशन का होगा। 170 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे और हर एक क्वेश्चन फ्रेंड्स हाफ मार्क्स का रहेगा। और इसमें फ्रेंड्स यहाँ पर आपको पोस्ट कोड दिए गए हैं, साथ में उनमें फ्रेंड्स क्या क्या क्वेश्चंस आपके पूछे जाएंगे उसकी जानकारी आपको पोस्ट वाइज देखने को मिल जाती है। तो आप जिस भी पोस्ट के लिए एप्लीकेबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, उसका जो सिलेक्शन प्रोसीजर है वो आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स जो आपका रिटन टेस्ट होगा उसके बाद आपको पार्ट टू जो कि है आपका एवोल्यूशन ऑफ फिफ्टीन मार्क्स। अब इसका मतलब यहाँ पर क्या है, तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको नीचे देखिए इससे रिलेटेड जानकारी दी गई है। जैसे आपका मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन है, उसके बेसिस पर आपको यहाँ पर टू एंड हाफ जो मार्क्स है वो दिए जाएंगे। अगर आप बैकवर्ड इलाके से आते हैं तो एक नंबर, अगर आप लैंडलेस फैमिली से बिलोंग करते हैं तो एक number, no non employment certificate आपके पास है तो एक नंबर, इसके अलावा आप डिफरेंटली एबल्ड पर्सन है तो एक नंबर, एनएसएस सर्टिफिकेट है तो एक नंबर, बीपीएल फैमिली से बिलोंग करते हैं तो दो नंबर, विडो या डिवोर्सी हैं तो एक नंबर। आपको इस तरह से यहाँ पर आपकी जो कैटेगरी है उसके अकॉर्डिंग दिया गया है। इसके अलावा अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आपको टू एंड हाफ मार्क्स यहाँ पर मिल जाएंगे। और यहाँ पर देखिए एक साल का 0.5 मार्क्स आपको यहाँ पर मिलता है। तो अच्छा चांसेस होता है आपको एक्स्ट्रा नंबर के लिए अगर आपके पास कोई एक्स्ट्रा इनमें से कोई भी सेक्शन अगर आप कंप्लीट करते हैं तो। यहाँ पर फ्रेंड्स आप डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं, इंस्ट्रक्शंस आपको यहाँ पर दिया गया है। और ये ध्यान रखिएगा टेंथ एंड ट्वेल्थ अगर आपने हिमाचल प्रदेश से की हुई है तो ही आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पर आपसे कहा गया है candidate is allowed to submit only one application form against each post. Multiple application form आपको नहीं भरने, एक ही एप्लीकेशन फॉर्म में आप यहाँ पर एक पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आपको यहाँ पर जो इंस्ट्रक्शंस है उनको आप रीड आउट कर लेंगे। फीस आपकी यहाँ पर कितने लगने वाली है, तो देखिए जनरल कैटेगरी या ईडब्ल्यूएस से आप बिलोंग करते हैं तो आपको तीन सौ साठ रुपये फीस है। जनरल आईआरडीपी है, पीएच कैंडिडेट हैं या वार्ड ऑफ फ्रीडम फाइटर हैं तो आपको एक सौ बीस रुपये। एससी एसटी कैंडिडेट जो हैं, जो रिजर्व कैंडिडेट हैं एचपी के, उनके लिए एक सौ बीस रुपये। Female candidate ex serviceman of HP उनके लिए कोई भी फीस नहीं है। फीस आप ऑनलाइन पेमेंट गेटवे मतलब ऑनलाइन आप जमा करवा सकते हैं। आपको कोई भी क्यूरी है आप इन नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। नोटिफिकेशन वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको अवेलेबल है, वहां पर जाकर आप डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। और जैसे मैंने कहा ये ऑल इंडिया वैकेंसी नहीं है, अगर उसी कंडीशन में है अगर आपने टेंथ एंड ट्वेल्थ वहां से की है कंप्लीट तो। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने आपको सारी जानकारी प्रोवाइड कर दी है। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है, आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.